नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Cochin Shipyard के द्वारा बनाए जाने वाले हमारे Aircraft Carrier के बारे में कि उसका स्टेटस क्या है और साथ ही Cochin Shipyard के आगे के प्लान क्या है, उसी के ऊपर भी बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, ये मंथ Cochin Shipyard के लिए बहुत ही बड़ा होने वाला है क्योंकि हमारे लोकली बनाए जाने वाले Aircraft Carrier का अभी Basin Trial शुरू होने वाला है और इसके लिए तैयारियाँ चल रही हैं और ये ट्रायल पूरा होने के बाद ही सी ट्रायल भी शुरू होंगे और नेवी के अंदर इसका इंडक्शन भी होगा। Cochin Shipyard के सीएमडी मधु एस नैयर का कहना है कि उनके शिपयार्ड का प्लान है कि वे अब शिप बिल्डिंग और रिपेयर कैपेबिलिटी को और आगे बढ़ाने जा रहे हैं और साथ ही कुछ एक आगे बढ़ने वाले सेगमेंट जैसे अर्बन मोबाइलिटी उसके अंदर भी अब जाना चाहेंगे। दोस्तों, इस मंथ चालीस हजार टन की डिस्प्लेसमेंट देने वाले हमारे Aircraft Carrier का पहला Basin Trial शुरू होगा और इसके अंदर पहली बार ऐसा होगा कि वेसल की खुद की पावर से इसके प्रोपेलर काम करेंगे। यानी हम दूसरी भाषा में कह सकते हैं कि Aircraft Carrier पहली बार अपने सिस्टम के साथ और कंट्रोल सिस्टम के साथ में स्टार्ट होगा और एक्टिवेट होगा। दोस्तों, इतने बड़े शिप जिसके अंदर इतनी सारी कॉम्प्लेक्सिटी हो, उसके लिए ऐसी चीज़ें अचीव करना, सी ट्रायल के लिए जाना एक बहुत बड़ा माइलस्टोन होता है। लेकिन ये सारी चीज़ें डिपेंड करेंगी बहुत से फैक्टर के ऊपर, स्पेशली कि इंटरनेशनल ट्रैवल कब शुरू होता है, क्योंकि दोस्तों इसकी कमीशनिंग से पहले बहुत से इंजीनियर जो बाहर रहते हैं, ओवरसीज लोकेशन के अंदर हैं, उन्हें भी यहाँ आना पड़ेगा। और दोस्तों, आपको ये भी पता है कि जब कोरोना महामारी आई थी तो बहुत सी चीज़ों का काम बंद हो गया था, तो अप्रैल के बाद से यहाँ पर दो शिफ्ट के अंदर काम होना शुरू हुआ और अब इन्होंने 75% तक अपनी कैपेसिटी को अचीव कर लिया है और अभी इनके पास 14,000 करोड़ के ऑर्डर भी हैं, जिनमें से जिंदल ग्रुप के लिए चार मिनी बल्क कैरियर हैं। इसके अलावा यूनियन होम मिनिस्ट्री से नाइन फ्लोटिंग बॉर्डर का भी ऑर्डर मिला था बीएसएफ के लिए। इसके बाद में दोस्तों पेंडेमिक शुरू हो गया, लेकिन इन्हें नॉर्वे के लिए एक वेसल बनाने का काम भी मिला है। हालाँकि इन सभी की अगर वैल्यू काउंट की जाए तो ये केवल 125 करोड़ का ऑर्डर बनता है, लेकिन ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि ये जुलाई मंथ के अंदर साइन किया गया है, उस समय जब कोरोना महामारी पीक पे थी, और ऐसे में उन्हें ऑर्डर मिलना डिसाइड करता है कि इनकी टेक्नोलॉजी कितना महत्व रखती है और साथ ही ये उनके खुद के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और उन्होंने बताया कि हम पार्टनरशिप को भी महत्व देते हैं और पूरी दुनिया के लिए भी बनाना चाहते हैं चीज़ें। और उन्होंने कहा कि जो नॉर्वे से वेसल का ऑर्डर मिला है, इसे एक्चुअल में कोंग्सबर्ग मैरीटाइम जो नॉर्वे की कंपनी है वो बनाने वाली थी और 1800 किलोवाट आवर का बैटरी सिस्टम इसके अंदर इंटीग्रेट करना पड़ता है, जो आसान नहीं है, लेकिन ये ऑर्डर हमें मिला है और अब हम ही इसे पूरा करेंगे, तो ये बहुत ही बड़ी बात है। इसके अलावा वे हाइब्रिड इलेक्ट्रिक फेरीज भी बनाने वाले हैं कोची वाटर मेट्रो के लिए। इसके अलावा उन्होंने बताया कि उनके बहुत से डोमेस्टिक वेंचर भी हैं, स्पेशली उनके लिए वे इंफ्रास्ट्रक्चर भी बिल्ड कर रहे हैं। उन्होंने मुंबई पे लीड्स पे एक पोर्ट ट्रस्ट लिया था जहां पर शिप रिपेयर फैसिलिटी बनाई जा रही थी, लेकिन पेंडेमिक ने हिट कर दिया। लेकिन इसने पचपन करोड़ का बिजनेस भी किया था, अभी से आगे और बढ़ाया जा रहा है। इसी तरह से कोलकाता के अंदर भी बहुत सी चीज़ें की जा रही हैं और पोर्ट ब्लेयर के अंदर भी बहुत से प्रोजेक्ट काम पर हैं। इसके अलावा कर्नाटका में टेबमा शिपयार्ड को भी इन्होंने टेक ओवर किया और वहां पर भी फिशिंग वेसल का काम चल रहा है। इसके अलावा दोस्तों उनसे ये भी पूछा गया कि 2030 के लिए आपके स्ट्रेटेजिक प्लान क्या हैं शिपयार्ड के लिए, तो उन्होंने बताया कि उनका एक ऑनगोइंग इवोल्यूशनरी विजन है जिसे क्रूज 2030 का नाम दिया गया है, जिसे वे बोस्टन कंसल्टिंग ग्रुप के साथ कोलैबोरेट करके बना रहे हैं। और ये उनका एक मल्टी ओरिएंटेड प्रोग्राम है जो उनकी शिप बिल्डिंग और रिपेयर की एरियाज के अंदर बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ लाएगा और साथ ही नए वेंचर भी क्रिएट करेगा और एक तरह से एक एमर्जिंग स्फीयर के रूप में टारगेट करेगा ग्रोथ को। इसके अलावा मॉडर्न अर्बन मोबाइलिटी को कंट्रीब्यूट करने के लिए उनके पास बहुत से स्मॉलर हाईटेक प्लेटफॉर्म भी हैं और इसके लिए ऑर्डर भी बहुत बड़ी संख्या के अंदर है। और इसके अलावा शिपयार्ड के अंदर एक डिजिटल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस भी क्रिएट किया जा रहा है ताकि काम आसान हो सके, जिसके अंदर सेंसर बेस्ड ट्रैकिंग शामिल है मटेरियल मूवमेंट के साथ ही डिजिटल एक्सेस कंट्रोल भी शामिल है। कुल मिला के उन्होंने बताया कि उनके पास 25 साल पुराना एक मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म था जो उस समय भी बेंचमार्क था, लेकिन अब इसे नए मैन्युफैक्चरिंग एक्सीलेंस सिस्टम के साथ बदल दिया जा रहा है जिसे डसोल्ट सिस्टम ने डेवलप किया था। इसके अलावा दोस्तों उनको कहा गया कि इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोग्राम के अलावा आपके पास एक बड़ा ड्राई डॉक जिसे बनाया जा रहा था कोची के अंदर और साथ ही एक इंटरनेशनल शिप रिपेयर फैसिलिटी भी यहाँ पर बनाई जा रही थी जिसे कोचीन पोर्ट ट्रस्ट ओन करता है, इसके बारे में भी बताने के लिए कहा गया। तो उन्होंने बताया कि हम इसके ऊपर भी फास्टली काम कर रहे हैं। हमारे पास बहुत बड़ी माइग्रेंट लेबर फोर्स थी, लेकिन पेंडेमिक ने इसे स्लो कर दिया। सोशल डिस्टेंसिंग की वजह से काम के अंदर दिक्कत आती है। इसके अलावा रात को भी अब काम नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी हमारा मानना है कि 2021 तक हम इंटरनेशनल शिप रिपेयर फैसिलिटी को बना लेंगे और उसके बाद 2022 के अंदर ड्राई डॉक का निर्माण भी हो जाएगा। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि हमने अगर हम एयरफोर्स का नेवी से कंपैरिजन करें, स्पेशली इंडियन मैन्युफैक्चरिंग के अंदर, तो नेवी बहुत आगे निकल गई है और एक्सपोर्ट के मामले में भी बहुत आगे निकल गई है। और इसके अंदर सबसे बड़ा रोल आता है हमारे शिपयार्ड का, और उसके अंदर Cochin Shipyard का सबसे बड़ा नाम आता है, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ज़्यादा तरक्की कर रहा है और हमारे थर्ड Aircraft Carrier जो कि लोकली बना होगा आईएनएस विक्रांत के ऊपर भी काम कर रही है और जल्द ही इसके Basin Trial शुरू होने हैं, तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी। धन्यवाद, जय हिंद।